Hello Traders, Welcome back to my channel The Marketverse, इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपनी Intraday Analysis सेयर करूँगा, जिसमें कम से कम risk reward ratio 1 is to 2 या फिर इस से ज़्यादा का होगा. तो चलिए आज किस बहतरीन वीडियो को सुरू करते हैं, सबसे पहले Traders हमेशा की तरह हम लोग उन स्टॉक्स को डिसकस कर लेते हैं, जिसे मैंने आप लोग के लिए Friday के Intraday सेशन के लिए सेयर किया था, तो Friday के लिए Traders मेरा सबसे पहला Intraday स्टॉक था Tata Chemicals, इसके अंदर हम लोग को बहुत ही सांदार breakout देखने का मौका मिला, और फिर ये easily हमारे target को achieve करता हुआ भी नजर आया है, Friday के लिए मेरा दूसरा Intraday स्टॉक था Birla Soft, इसके अंदर भी Traders हम लोग देख सकते हैं, कि बहुत ही सांदार हम लोग को breakout देखने का मौका मिला, और इसके अंदर भी हमारा जो target था, वो ये achieve करते हुए नजर आया है, मेरा अगला Intraday stock था Berger Paint, इसके अंदर Traders हम लोगों ने selling side में अपने trade को plan किया था, लेकिन कोई भी breakdown होते हुए नजर नहीं आया है, तो इसलिए Berger Paint के अंदर हमारा कोई भी entry trigger नहीं हुआ, Friday के लिए मेरा अगला Intraday stock था TakeM, TakeM के अंदर भी Traders हम लोगों को एक बहुत ही सांदर breakout देखने का मौका मिला, और फिर इसके अंदर भी easily हमारा जो target है वो achieve होता हुआ दिख रहा है, तो I hope Traders Friday का जो दिन था वो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही अच्छा गया होगा, maximum stock के अंदर हम लोगों का target achieve हु इसके साथ सा Traders मैंने Britannia का भी chart analysis आप लोगों के साथ share किया था, आप लोगों नीचे comment section में जरूर बताएगा कि Britannia के अंदर कितने लोगों ने अपने trade को initiate किया था, हाला कि इसके अंदर हम लोगों ने 1-2-3 risk reward ratio के साथ अपने trade को plan किया था, यानि कि target हमारा बहुत ही ज 4838 का, लेकिन Traders कल के live market में मैंने आप लोगों को update provide कर दिया था, in fact पिछले वीडियो में भी बताया था कि हम लोगो को 30% quantity 4818 के approximately book कर लेना है, ताकि हमारा जो risk है वो थोड़ा सा और भी कम हो जाए, इसके साथ साथ live market में भी मैंने आप लोगो update provide किया था, कि जितने भी लो इसे share करके बताया था कि अगर Nifty FMCG अपने इस level को break कर देता है, तो उस case में हम लोग Britannia के अंदर से cost to cost exit हो जाएंगे, और उसके बाद हम लोगों को इसके अंदर breakdown होते हुए नजर आया, in fact इसके बाद भी मैंने आप लोगों को बताया था कि breakdown हो चुका है, तो आप 50% quantity मैंने आप लोगों को already book करा दिया था, और बाकी remaining quantity का update आप लोगो stop loss हीट होने से बहुत ही जादा पहले मैं दे चुका था, तो पिछले intraday analysis वीडियो में जितने भी intraday stocks मैंने आप लोगों के साथ share किया था, उनमें से 3 में हम लोग देख सकते हैं कि हमारा target बहुत ही achieve हुआ है, और सिर्फ एक intraday stock यानि कि Britannia के अंदर हमारा जो first target था वही achieve हो पाया, और final target देने से पहले इसके अंदर stop loss हिट हो गया है, और इन सारे stocks के साथ साथ कुछ intraday chart analysis मैंने आप लोगों के लिए live market में भी share किया था, जैसे कि ITC और Kotak Bank है, तो ITC के अंदर तो traders हम कोई भी breakdown देखने का मौका नहीं मिला था, ये continuously 454.5 के आसपास में ही support लेते हुए नजर आया live market में, मेरे chart analysis share करने के बाद में, लेकिन Kotak Bank के अंदर हम लोगो एक बहुत ही सांदार breakout देखने का मौका मिला, और उसके बाद Kotak Bank के अंदर हम लोगो 1833 से लेकर के 1840 तक का momentum भ कर रहा था, क्योंकि उस time पर banking sector हम लोगो बहुत ही ज्यादा bullish नजर आ रहा था, मैंने आप लोगो को कुछ chart भी share किया था, जिसके अंदर हर एक intraday stock में हम लोगो breakout देखने का मौका मिला था, लेकिन banking sector के stocks उस breakout को उस time पर sustain नहीं कर पाए, और इसी कारण से Kotak Bank के अंदर जो analysis है वो पसंदारी होगी, साथी में इसकी जो accuracy है वो भी पसंदारी होगी, इसलिए अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को like नहीं किया है, तो please इसे like कर दीजेगा, साथी में अगर आप में से किसी ने भी अभी तक channel को subscribe नहीं किया है, तो please channel को भी जरूर subscribe कर सके, अगर आप लोग चाहें तो telegram channel को भी join कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी मैं आप लोग को intraday stocks से जुड़े हुए updates, साथी मैं live market में भी कुछ intraday chart analysis share करता हूँ, तो इसका link मैंने नीचे description box में provide कर दिया है, वहाँ से आप लोग इसे बहुत ही easily join कर सकते हैं, तो चल कर चुका हूँ, लेकिन चुकि यह अभी weekend था, तो फिर से मैं इसको repeat कर देता हूँ, हम लोग देख सकते हैं, कि daily time frame में अडानी port के अंदर यह जो zone है, वो बहुत ही ज़्यादा crucial role play कर रहा है, फिर यहाँ पर हम लोग को breakdown देखने का मौका मिला, और अब यहाँ पर हम solder pattern भी create होता हुआ, हम लोग को नजरा रहा है, तो ऐसे मैं अगर यह आज के दिन 780 के level को break कर देता है, इसके उपर sustain करता है, तो definitely एक अच्छा खासा intraday momentum हम लोग को अडानी port के अंदर catch करने के लिए मिल सकता है, तो इसलिए traders अडानी port को एक बार फिर से आप लोग आज क तरह से consolidate कर रहा है, तो ऐसे मैं एक अच्छे volume के साथ में हम लोग को breakout देखने का मौका मिलता है, तो definitely final target हम लोग 1-3 या फिर 1-4 तक के लिए भी aim कर सकते हैं, आज के लिए traders मेरा दूसरा intraday stock रहेगा ITC, जिसका chart analysis traders मैंने Friday के दिन भी आप लोग के साथ share किया था अपने telegram चैनल पर, लेकिन उस दिन हम लोग को इसके अंदर कोई भी breakdown देखने का मौका नहीं मिला था, हम लोग देख सकते हैं कि ये बहुत ही अच्छी तरह से अपने इसी zone पर हम लोग को support लेता हुआ नजर आ रहा है, साथी में यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही खुपसूरत सा inverse cup और handle pattern भी create होता हुआ नजर आ रहा है, तो ऐसे में अगर breakdown देखने का मौका मिलता है, तो definitely एक अच्छा खासा intraday move हम लोग catch कर सकते हैं, और बात करें हमारे first target का तो वो approximately इस zone तक रहेगा, क्योंकि हम लोग देख सकते हैं कि इस zone के breakdown होने के बाद जो अगला crucial support इसके लि हमारा first target रहेगा east zone का जो upper support है वो, और second target east zone का जो lower support है वो, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि first target पर भी risk reward ratio बहुत ही easily 1-2 का achieve हो रहा है, यानि कि जितना हमारा stop loss है, उसके double में हम लोगोंने अपने target को रखा है, तो अगर आप लोग चाहें, तो first target पर भी complete profit इसके अंदर book कर सकते हैं, और आज के लिए traders मेरा अगला intraday stock रहेगा IGL, IGL के अंदर traders बहुत ही सांदार analysis निकल करके सामने आ रही है, सबसे पहली चीज़ तो यह कि अगर हम लोग इस train line को watch करें, तो देख सकते हैं कि यह अपने train line पर बहुत ही अच्छी तरह से resistance phase कर रहा था बार-बार, यहां से अगर हम लोग एक और train line ड्रॉक करते हैं, तो देख सकते हैं कि यह बहुत ही अच्छी तरह से एक channel pattern में खुद को momentum कर रहा था, लेकिन अब कहीं न कहीं इस lower zone पर आ करके यहां पर consolidation हुआ है, हम लोग देख सकते हैं कि यह खुद को बहुत ही अच्छी zone में हम लोग देख सकते हैं कि higher volume जो है वो buy side में देखने के लिए मिल रहा है, इसका मतलब यह है कि यहां पर यह एक reversal लेने का try कर रहा है, double bottom pattern भी हम लोग को create होता हुआ नजर आ रहा है, तो इसलिए traders अगर IGL के अंदर आज हम लोग को कोई भी breakout देखने का मौका मिलता है, तो definitely हम लोग 3-3 confirmation के साथ इसके अंदर अपने trade को इनी seed कर सकते हैं, तो इसलिए traders आप लोग IGL को भी जरूर आज के लिए अपने radar पर रखिएगा, लेकिन traders चुकी इसके अंदर हम लोग triple confirmation के साथ जा रहे हैं, तो IGL के अंदर भी better chances है कि हम लोग और भी higher risk reward ratio plan कर सके, अग हम लोग higher target के लिए जा सकते हैं, तो जैसा आपका risk appetite होगा, उस हिसाब से आप लोग अपने risk reward ratio को देखते हुए life market में इसके अंदर trade को plan कर सकते हैं, आज के लिए traders मेरा अगला intraday stock रहेगा, access bank, access bank के अंदर traders हम लोग देख सकते हैं कि इसके अंदर एक बहुत ही उन पर आगर के बार-बार resistance face कर ला था, फिर यहाँ पर हम लोग को एक higher volume में breakout देखने का मौका मिला, और अब कहीं ने कहीं consolidation के बाद में यह फिर से अपने इस resistance को touch कर रहा है, तो ऐसे में कल अगर यह अपनी cup और handle pattern के neckline को break कर देता है, तो definitely एक अच्छा खासा intraday move हम लो हम लोग को head and shoulder pattern बनते हुए नजर आ रहा है, यह दोनों हम लोग देख सकते हैं कि यह इसका left shoulder हो गया, यह इसका right shoulder हो गया और बीच में यह head का काम कर रहा है, तो ऐसे में कल अगर यह अपनी neckline को break करता है, तो definitely एक अच्छा खासा intraday move हम लोग data communications के अंदर भी catch out कर सकते है तो इसलिए traders data communications को भी आप लोग अपने radar पर जरूर रखिएगा, लेकिन इसके अंदर मेरा session यही रहेगा कि चुकी volume अभी buying side में हम लोग को अच्छा खासा देखने के लिए मिल रहा है, तो जब तक proper breakdown नहीं आए, यानि कि कम से कम 15 minute के candle का closing का आप लोग wait कर लिजेगा, औ और अगर यह अपने एक भी 15 minute candle का closing अपने इस सपोर्ट के नीचे में दे देता है, तो definitely एक अच्छा खासा intraday fall हम लोग को टाटा communication के अंदर भी देखने के लिए मिल सकता है, तो traders आज के लिए आप लोग इन पांचो intraday stock को अपने radar पर रख सकते हैं, इन पांचो के वीडियो है, वो मैं आज upload कर रहा हूँ आप लोग के लिए, नहीं तो मैंने संडे के दिन आप लोग के लिए एक live webinar भी प्लान किया हुआ था, जिसको हम लोग definitely इस week में complete करेंगे, जिसके अंदर मैं आप लोग को बताऊंगा कि कौन-कौन सी आसी गलतिया है, जो intraday trading के अ बहुत जादा volatility हम लोग को देखने के लिए, तो आप लोग हर एक intraday stock के अंदर proper breakout का wait कीजिएगा, अगर बहुत जादा gap of opening, gap down opening देखने के लिए मिलता है, तो आप लोग trade को ignore भी कर सकते हैं, या retesting confirmation के साथ उसके अंदर अपने trade को plan कर सकते हैं, जब अच्छा volume आप हम लोग को one hour के time frame में एक बहुत ही कुपसूरा सा cup और handle pattern बनते हुए नजरा रहा है, साथी में data consumer क्योंकि यहाँ पर भी एक अच्छा pattern create होता हुए नजरा रहा है, इसके साथ साथ आप लोग देख सकते हैं कि अमराजा battery के अंदर भी एक बहुत ही कुपसूरा सा descending triangle pattern बनता ही रहे हैं, जैसा कि live market में आप लोग के telegram message पटने से मुझे पता चल रहा है, पोड़ा सा भी risk reward ratio के बारे में नहीं सोचते हैं, बहुत सारे लोग 1 is to 1 या फिर 1 is to 1 से भी कम risk reward ratio वाले trade में भी entry ले ले रहे हैं, तो इसलिए अभी के लिए आप लोग इनी 5 stock को अपने radar पर रखी, क्योंकि इनके अंदर maximum probability हम लोग को breakout या breakdown मिल लेका, और मैं आप लोग को फिर से हमेशा की तरह repeat करना चाहूंगा, कि traders हमारा मकसद यही होना चाहिए, कि पूरे दिन में हम लोग को सिर्फ एक या दो बहुत दिन intraday trade मिल सके, और जैसा कि traders मैंने इस वीडियो को 2 ब message किया, कि sir आज के लिए analysis वीडियो कहा है, तो आज का जो यह वीडियो है, वो कोई भी subscriber gain के लिए मैं नहीं बना रहा हूँ, आज की यह वीडियो बस उन लोग के लिए है, जो अपने पूरे दिल से मुझे support कर रहे हैं, और जिनको मेरी वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसं करते हैं, I hope आप लोग को यह वीडियो पसंद आई होगी, और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि 3 बच चुका है और live market में भी आज मैं थोड़ा सा busy रहूँगा, लेकिन फिर भी मैं अपनी पूरी try करूँगा कि आप लोग को live market में भी proper updates regions के साथ में provide कर पाऊं, तो इस के लिए आप लोग टेलीग्राम चैनल को जरूर जोइन कर लीजिएगा, धन्यवाद